आपको बता दें कि tik tok फ़िलहाल भारत में बैंड हो चुका है। tik tok समेत भारत में उनसठ और apps को बंद कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है। चाइना के खिलाफ चल रही जंग में चाइना ने हमारा काफ़ी नुकसान पहुंचाया था, जिससे नुकसान पहुंचाने के लिए भारत सरकार ने ये कदम उठाया है और और भी बहुत सारे कदम उठाई जा सकती है। फ़िलहाल जो apps बंद की गई है उनका नाम है TikTok, SHAREit, Kwai, UC browser, Baidu map, Shein, Clash of Kings, Duo battery saver, Helo, Likee, YouCam makeup, Mi community, C M browser, virus cleaner, Aapus browser, promo, club factory, Xender, Q Q music, Q Q newslead, Bigo live, selfie city, mall master, parallel space, Duo privacy, mobile legends, V fly status, U video, Q Q launcher, Q Q secretary, V mate, Baidu translate, sweet selfie, V meet, Q Q player, photo wonder, wonder camera, clean master, cam scanner, Hago, Duo browser, Duo cleaner, cache cleaner, vault hide, Duo recorder, new video status, Bigo video, Maildew, Viva video, E S file explorer, V sense, Mi video call community. ये सारे apps को फ़िलहाल भारत में बैन कर दिया गया है ताकि चाइना को आर्थिक नुकसान पहुंचाया जा सके। भारत सरकार ने यह कदम उठाया है। यह कदम इस बारे पे बहुत सारी बातें बहुत पहले से चल रही थी। जैसे चाइना हमारे पे अटैक कर रहा था, हमारे सेनाओं को नुकसान पहुंचा रहा था, तो भारत सरकार उसका उसे सबक सिखाने के लिए ये कदम उठाया है। यह कदम काफ़ी सराहनीय कदम बनाया जा सकता है, क्योंकि ये सारे apps जो थे वो अरबों रुपया पर डे भारत से लेकर चाइना चले जाते थे। ये आपको बता देना चाहता हूँ कि tik tok एक अकेला apps एक दिन में बारह से तेरह करोड़ रुपया भारत का अपने चीन में ले जाता था। उसके साथ ही हेलो जैसे बड़े बड़े apps भी थे जो करोड़ों रुपया भारत का चाइना में डेली ले जाया करता था। तो भारत सरकार द्वारा यह कदम उठाया गया है। आप इस कदम का सपोर्ट करें और आप भी अब इसमें बहुत सारे apps इंडियन भी है जिसका आप यूज कर सकते हैं। जैसे tik tok जैसे हाइलाइट्स apps के लिए आप रोपसो, टिकिक जैसे apps का यूज कर सकते हैं जो कि इंडियन है और इसका पैसा इंडिया में रह जाएगा। शेयर it के जगह पे आप गूगल फाइल्स का यूज कर सकते हैं। हैं ये सारे apps, ये सब के बारे में मैंने एक वीडियो बना रखा है, आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं आप। तो अभी फ़िलहाल यही खबर आ रही है और ये कंफर्म हो चुका है कि tik tok जो है वो पूरी तरह से बैंड कर दिया गया है भारत में। और हो सकता है तो कल से या कल से ही हो सके तो प्ले स्टोर पे और आई ओ एस स्टोर पे tik tok जो है वो ना मिले, या भारत सर भारत सरकार tik tok का सर्वर ही यहाँ से बंद कर सकता है, जिससे tik tok जो है वो apps कोई भी apps में सपोर्ट ही ना करे या कोई भी फ़ोन्स में सपोर्ट ही ना करे। तो ये कदम भारत सरकार उठा सकती है। और आपको फिर से बता दें कि tik tok और उनसठ और apps को भारत में बैन कर दिया गया है।